Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So आज की इस video में हम बात करेंगे shading के बारे में कि हमें किस तरीके से shading करना चाहिए। अगर आप अभी अभी DRAWING स्टार्ट कर रहे हैं या आपको shading में प्रॉब्लम होती है या अच्छे से shading नहीं होने के कारण ब्लेंडिंग नहीं हो पाती है, तो आज की इस video में मैं बताऊंगा किस तरीके से आप easy way में shading कर सकते हैं और मैं अपनी DRAWING में किस तरीके से shading करता हूं। आप देख सकते हैं मेरा आर्ट वर्क मैंने किस तरीके से shading किया अपने इन सारे ड्राइंग्स में। सो, मैं अप्सरा का pencil यूज़ करके बताऊंगा कि आपको किस तरीके से shading करना है, किस तरीके से प्रेशर कंट्रोल करना है अपने pencil का। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम shading करेंगे। तो सबसे पहला चीज़ आता है इसमें प्रेशर कंट्रोल।
तो सबसे पहले आपको प्रेशर कंट्रोल करना सीखना पड़ेगा कि आप जब लाइट shading करना चाहते हो तो लाइट shading हो, जब डार्क shading करना चाहते हो तो प्रेशर ज़्यादा अप्लाई करके उसे डार्क shading कर पाओ। तो सबसे पहले मैं बिल्कुल लाइट प्रेशर यूज़ करके एकदम लाइट shading कर रहा हूँ, बिल्कुल आराम से कर रहा हूँ। आपको भी इस तरीके से बिल्कुल आराम से करना है और पूरी अच्छी तरीके से फील करना है। और उसी तरह थोड़ा ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करके थोड़ा डार्क shading करना है। आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं कर रहा हूँ। और उससे भी ज़्यादा थोड़ा और प्रेशर अप्लाई करके हम उससे भी ज़्यादा डार्क वैल्यू अचीव कर सकते हैं। और आपको ये थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि आप थोड़ा लाइट से शुरू करते हुए धीरे धीरे डार्क करते हुए डार्क एरिया अचीव करो, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। और उसी को आपको रिवर्स में भी करना है, डार्क टू लाइट shading. और इस shading को थोड़ा समझाते हुए मैं ये DRAWING ड्रॉ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं मैं सिंपल से एप्पल ड्रॉ कर रहा हूँ। और आपको ये देखना है कि सनलाइट किस साइड से आ रहा है तो किस साइड शेडो बनेगा और किस साइड पे लाइट एरिया पड़ेगा, कहाँ पे लाइट शाइन करेगा और कहाँ पे डार्क एरिया बनेगा, वो आपको अच्छी तरीके से देखना है फोटोग्राफ में और अच्छे से समझना है। उसके बाद आपको लेयर बाय लेयर pencil चलाना है। आप चाहे तो डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड्स का pencil यूज़ कर सकते हो या तो एक ही pencil को अलग-अलग प्रेशर अप्लाई करके आप डार्क shading कर सकते हो लेयर बाय लेयर। आप देख सकते हो किस तरीके से मैं कर रहा हूँ। ब्लेंडिंग के लिए मैं टिश्यू Paper का ही यूज़ कर रहा हूँ और फिर एक बार और लेयर लगा रहा हूँ जहाँ पे डार्क एरिया है उसे और डार्क कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं शेडो को मैंने पूरा डार्क कर लिया। उसके बाद नीचे साइड का जो एप्पल का डार्क एरिया है उसे मैं डार्क कर रहा हूँ। तो आपको इसी तरीके से समझना है कि कहाँ पे डार्क एरिया है। अगर लाइट ऊपर से आ रही है तो नीचे का एरिया डार्क होगा। बिल्कुल इसी चीज़ को समझते हुए धीरे धीरे हमें लेयर बाय लेयर shading करना है। अगर आप एक pencil यूज़ कर रहे हो तो आपको लेयर बाय लेयर डार्क करना पड़ेगा। अगर आप डार्क pencil भी यूज़ कर रहे हो, लाइट pencil भी यूज़ कर रहे हो तो आप डायरेक्ट डार्क pencil का यूज़ कर सकते हो। और हाईलाइट के लिए मैं Eraser का यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं।
मैंने ये ड्राइंग ड्रॉ किया है, आप इसे भी देख सकते हैं कि फेस पे, गाल पे किस तरीके से shading हुआ है। नीचे डार्क एरिया है, उसके ऊपर लाइट एरिया है, उसी तरह यहाँ पे भी डार्क टू लाइट एरिया है। उसी तरीके से फेस पे अगर यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे भी डार्क एरिया है क्योंकि लाइट राइट साइड से पड़ रही है और यहाँ पे भी डार्क एरिया है। आप देख सकते हैं, आपको फ़ोटोग्राफ को इस तरीके से ऑब्ज़र्व करना है कि कहाँ पे डार्क एरिया है और कहाँ पे लाइट एरिया है। आप हेयर पे भी देख सकते हो मैंने किस तरीके से इसे ड्रॉ किया है। और आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप shading कर रहे हो तो बिल्कुल उसे अच्छी तरीके से फील करो, तभी वो अच्छे से ब्लेंड हो पाएगा।
आई होप आपको ये shading technique अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको shading में कुछ प्रॉब्लम होती या shading अच्छे से नहीं हो पाती तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई बहुत जल्दी दूंगा। और आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो and thank you so much for watching.